नमस्कार, Education India पर आपका एक बार फिर से स्वागत है। अभी हम इस वीडियो में बात करने जा रहे हैं Rajasthan Forest Guard के एडमिट कार्ड के बारे में। इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि किस प्रकार से आप Rajasthan Forest Guard का एडमिट कार्ड डाउनलोड करेंगे। तो ऐसे में आप इस वीडियो को ध्यान से पूरा जरूर देखिएगा, लेकिन उससे पहले आपसे छोटी सी रिक्वेस्ट है, आप वीडियो को लाइक और शेयर कर दें और साथ ही ऐसे वीडियोस देखने के लिए बिना किसी देरी के चैनल को भी सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबा दें। अब आइए वीडियो में हम आगे बढ़ते हैं और आपको बताते हैं कि किस प्रकार से आपको एडमिट कार्ड डाउनलोड करना है। तो आपको बता दें, एडमिट कार्ड डाउनलोड करने के लिए आपको गूगल क्रोम या अन्य कोई भी ब्राउजर ओपन कर लेना है और यहां पर आपको सर्च करना है education India live dot com. आपको क्या सर्च करना है, तो आपको सर्च करना है education India live dot com. ये आपको गूगल में लिख लेना है और फिर सर्च कर लेना है। सर्च करने के बाद दोस्तों आपके सामने कुछ इस प्रकार से एक पेज आएगा। यहां पर जो सबसे ऊपर वेबसाइट देखने को मिल रही है, इस वेबसाइट को आपको ओपन कर लेना है। वेबसाइट को ओपन करने के बाद दोस्तों आपके सामने कुछ इस प्रकार से एक पेज आएगा। यहां पर आपको थोड़ा सा नीचे की ओर आ जाना है और Rajasthan Forest Guard Admit Card 2022 इस प्रकार से आपको देखने को मिल जाएगा। इस लिंक पर आपको क्लिक करना है और इस पोस्ट को आपको ओपन कर लेना है। पोस्ट को ओपन करने के बाद दोस्तों आपके सामने कुछ इस प्रकार से एक पेज आएगा। यहां पर आपको थोड़ा सा नीचे की ओर आना है और forest guard admit card 2022 direct link पर आपको क्लिक कर देना है। डायरेक्ट लिंक पर क्लिक करते ही दोस्तों आपके सामने कुछ इस प्रकार से एक पेज ओपन होगा। यहां पर जो सबसे ऊपर आपको देखने को मिल रहा है direct recruitment of forester and forest guard, तो इस पर आपको क्लिक कर देना है। इस पर क्लिक करते ही कुछ इस प्रकार से आपके सामने पेज आएगा। अब आपको साइड में गेट एडमिट कार्ड का बटन देखने को मिलेगा, इस पर आपको क्लिक करना है। गेट एडमिट कार्ड पर क्लिक करने के बाद दोस्तों आपके सामने कुछ इस प्रकार से एक नया पेज आएगा। यहां पर आपको क्या करना है, अपने एप्लीकेशन नंबर यहां डालने हैं। उसके बाद दोस्तों यहां पर आपको कैलेंडर में से क्या करना है, कैलेंडर में से आपको सिलेक्ट कर लेनी है अपनी डेट ऑफ बर्थ। जो भी आपकी डेट ऑफ बर्थ है वो आप यहां पर कैलेंडर में से सेलेक्ट कर लेंगे। उसके बाद दोस्तों आपको ये जो कैप्चा कोड देखने को मिल रहा है वो आप इस बॉक्स में डालेंगे और गेट एडमिट कार्ड पर आप क्लिक करेंगे। गेट एडमिट कार्ड पर क्लिक करते ही कुछ इस प्रकार से आपके सामने आपका एडमिट कार्ड ओपन हो जाएगा। यहां पर आप परीक्षा कोड और परीक्षा केंद्र का नाम देख पाएंगे। एडमिट कार्ड को डाउनलोड करने के लिए साइड में ही आप प्रिंट का बटन देख पाएंगे। इस पर आप क्लिक करेंगे तो आपके फोन या फिर कंप्यूटर के अंदर एडमिट कार्ड डाउनलोड हो जाएगा। ये थी पूरी जानकारी एडमिट कार्ड डाउनलोड करने को लेकर। वीडियो अगर आपको पसंद आया तो वीडियो को आप लाइक करिएगा और साथ ही ऐसे वीडियोस देखने के लिए बिना किसी देरी के चैनल को भी सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबा दीजिएगा। मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में किसी नई जानकारी के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।